स्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शेनल में दोस्तों 10 जून 2021 को साल का पहला सुरिग्रन लग रहा है ऐसे में भारत में कितने वज़े से दिखाई देगा इसका सुतक काल क्या होगा और आप गर्वती महिलाओं को कौन सा काम करना होगा नत्रों आपको बताएंगे कि गर्वती महिलाएं जरूर करें छोटा सा काम सिसु को कोई भी नुक्सान नहीं होगा आपके जीवन में खुशिया होंगी नत्रों वहें सुरिग्रन काफी जाधा एफेक्टिव और काफी जाधा प्रभाव साले रहने वाला है क्योंकि ये साल का पहला सुरिग्रन होने के साथ-साथ ये काफी जाधा बड़ा ग्रन होगा जो लगवग पांच घंटों का होगा ऐसे में ये भारत में कब दिखाई देगा और इसका सुतकाल कब लगेंगे तदह आप बताना चाहेंगे कि गर्वती महिलाओं के साथ-साथ हर मनस्य को सावधाने जरूर वरतनी चाहिए ऐसे में वो कौन से कारी हैं जो के सुरिग्रन के दोरान करने चाहिए और वे कौन से कारी हैं जिनको सुरिग्रन के दोरान नहीं करने चाहिए कौन से ऐसे मंत्र हैं कौन से ऐसे उपाय हैं जिनको करने से आप धनवान बन सकते हैं माला माल बन सकते हैं और इस ग्रण का आपके दैनिक दिंचरिया पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा तो आपको बताएंगे मुझसे पहले अगर आपको भी अपने सहर का जानना है कि आपके सहर में कभी ये सूरी ग्रण लग रहा है तो आप अपने सहर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें तो दोस्तों 10 जून को लगनी वाला साल का पहला सूरी ग्रण भारतिय समय के अनुसार दो पहर एक बच कर 42 मिनट से शुरू होंगे जो के सूरी ग्रण के स समापते साम 6 बच कर 41 मिनट पर होंगे ऐसे में सूरी ग्रण की अबदे 5 घंटे 49 मिनट कर होंगे और ये सूरी ग्रण मुख्य रूप से रूस, मंगोलिया, भारत, सहेद, यूरोब, ग्रिनलेंड, कनाड़ा और मुत्र पुरुवी भाग और जीन के पक्ष्वी भाग में दिखाए देने वाला है, सूरी ग्रण भारत में ये आनसी ग्रूप से दिखेगा और इसका सूत्तक काल सूरी ग्रण लगने से यानि कि एक बदकर 40 मिनट से लगने से पहले है, 12 घंटे पहले है इसका प्रारंब हो जाएगा, सूत्तक काल से है, गरवत्ती महिलाओं को साब मनुस्य को भी कोई भी नुक्सान नहीं होगा, ऐसे में आप चलिए जानते हैं वे कौन से कारे हैं जो के गरवत्ती महिलाओं को सूरी ग्रण के दोरान नहीं करना चाहिए, जी हां, हिंदू पुरानी कथाओं के नुसार गरवत्ती महिलाओं को सूरी ग्रण के दोरान घर क अंदर चार दिवारी के अंदर हे रहना चाहिए पियोंकि सोरे से निकलने वाले पराभेगने किरने जोके बहुत भ्यानक हुती हमें उनको आपके गर्म में पढ़ने से सिस्व पर बुरा प्रभाव पढ़ सकता है इसलिए गर्वत्ती महिलाओं के साथ साथ हर मनुस्य को इसका पालन जरूर करना चाहिए और सुरी गर्ण हो या चंदर गर्ण जब भी गर्ण का प्रभाव धर्ती पर पढ़ता है तो आप सुन कंदिरों के कपाट को बंद कर दें दोस्तों सुरी गर्ण के दुरान अगली जो बात करें वह हैं गर्वत्ती महिलाओं को चाको पिन सुए जैसे नुकीली चीजों से वे दूर रहना चाहिए क्योंकि हिंदू पुरानी कताओं के अनुसार यह माना जाता है क्यों इस सबद यह आप इन सबे बातों का ध्यान रखने की अवज से कोशस करें जी हां जो इधागा का उप्योग में इस समय के दोरान निशेद होता है दोस्तों चंदर गर्ण लगे यह सूरी गर्ण लगे आप गरण के दोरान भगवान का नाम लेने के अलावा कोई भी गलत कारी न करे मत्रों आप लोगों को खाना बनाना खाना खाना या पानी तगवे पीने की मना ही होती है ऐसे में अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्यासे हैं तो आप पानी पी सकते हैं लिक्विड का इस्तमाल कर सकते हैं परन्तों रोगे मनुस्या गरीब बच्चे और जो भी चाहिए क्योंकि यहानी कारक हो सकती हैं सुरी गरण को कभी भी खुली आंकों से न देखें जिन्से आपकों की रोशनी भी खराब हो सकती हैं सुरी गरण के दुरान गरवत्ती महिलाओं को सोने के सला नहीं दी जाती हैं असलिए आप सोना भी नहीं चाहिए उसे फर्स पर फ के तो आप दान पुन्य बे जरूर करने चाहिए गर्वति महिलाओं को अपने बच्चों को शुर्खते दो निकलती हैं यासे मैं आप कुछ भी गलत कारी को ना करें गर्ण के दुरान भोधन पानी भे नहीं लेना चाहिए गिर्ण के दुरान असनान भे नहीं करना चाहिए असनान जरूर करें दोस्तों चैंदर ग्रण हो यह सुरी ग्रण इन सभी का मनुस्य के जीवन में असर जरूर पड़ता है ग्रण के दुरान आप गुरुमंत्रों का उचारण कर सकते हैं और घर में रह रहे मंदिरों के कपाट को बंद कर देना भी आपके लियावत सखोगा अपने घर के दुरान गर पर ही रहने के कुर्श करें जितना ज़्यदा हो सके भगवान जी का मंत्रों का उचारण करें जो भी मंत्र आपको आए उन सभी मंत्रों का पाट करें